हाई गाईज तो आज के इस वीडियो में बात करने वाले हैं हाव तो एड सी एसे सी एसे को एड हम कैसे करते हैं अपने HTML डॉकुमेंट के अंदर तो चलिए सुरू करते हैं तो कहता है सी एसे सी एड़ेट टू HTML पीज तू हमारे पास तीन वे हैं सी एसे को इंसर्ट करने के लिए HTML डॉकुमेंट के अंदर सबसे पहला है इनलाइन सी एसे क्या होता है इसी वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं ठीक है तो उसके बाद दूसरा है इंटर्नल सी एसे और तीसरा है External CSS और Inline CSS क्या होता है इसी वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं तो सबसे पहले देखते हैं Inline CSS Inline CSS क्या है Inline CSS style may be used to apply a unique style for single element मतलब किसी एक single element के अंदर मान लेते हैं कि कोई H1 है उसके अंदर एक unique आपको सबसे पहले क्या करता add style attributes style attributes का आपको add करना पड़ेगा जिस element के उपर आप क्या कर रहे हैं CSS apply करना चाहरे हैं तो उसके अंदर आपको style attribute को लिखना पड़ेगा The style attribute can contain any CSS property कर सकता है क्या style attribute है can contain any CSS attribute यह contain कर सकता है मालब कोई भी CSS attributes को तो चलिए देखते हैं इसको हम कैसे करते हैं तो सबसे पहले आपको HTML का tag लिखना है यहाँ पर HTML का tag जो की आपको हो सकता है h1, h2, div, table या कोई किसी भी तरह का हो सकता है अब इसके अंदर आपको लिखना पड़ेगा style इसके अंदर आपको लिखना पड़ेगा style attribute अब इसी के अंदर आप यहाँ पर लिखेगा CSS का property यह जो आपका होगा CSS का property और यह इसका value फिर यहाँ पर CSS का property आपको इसका value यह इसका CSS इसका property और इसका value आप इसी तरह से उसका यूज कर सकते हैं तो देख कुछ इस syntax इस तरह से है तो syntax वो हो गया और यह इसका example हम यहाँ पर क्या किये हैं S2 के अंदर style attribute का यूज किये हैं और यहाँ पर लिखे हैं inline CSS और इसका हम color read कर दिए मतलब जिस element पर आप यह जिस tag पर आप style देना चाहते हैं उसी tag पर आपको लिखना पड़ेगा तो यदि आप इसका use करते हैं inline CSS का यदि आप inline CSS का use करते हैं तो आप चाहिएगा कि दूसरे element पर इस code को लिखे हैं इसको हम use करें तो आप इसको use नहीं कर पाईएगा जिस line पर आप लिखे हैं उसी line के अंदर तो description में link दिया होगा पूरे playlist का आप वहाँ से देख सकते हैं तो यह हमारे पास abc.html है क्या है? abc.html है यह हमारा बना हुआ है tut नाम का यह जो folder है यहीं पर बना हुआ है abc.html अब इसमें क्या है कि हम चाहते हैं कि inline CSS का use करना तो सबसे पहले देखते हैं इसके अंदर css का use नहीं किये है इस template के अंदर यानि abc.html है इसके अंदर css का use नहीं किये है और देखते हैं कि हमें babe browser पर किस तरह से so करता है viewing browser किये तो आपको कुछ इस तरह से so कर रहा है इसके अंदर हम कुछ भी यूज नहीं किये हैं CSS का सिंपल सा HTML का जैसे लिखा हुआ है tag का यूज करके उसके अंदर text लिए हैं वो हमें दिख रहा है अब इसके अंदर हम चाहते हैं कि inline CSS लिखना inline CSS, inline CSS कैसे यूज करते हैं जिस element पर यानि जिस tag पर आपको CSS अपलाई करना है कुछ आपको उसको डिजाइनिंग को चेंज करना है तो उसी के अंदर जाइए एक क्या है style attribute का यूज कीजिए अब इसके अंदर आप सभी जितना का जितना style का है जितना attributes है आप CSS का attribute है अब उसका यहाँ पर use कर सकते है हम यहाँ पर करते हैं color ठीक है color हम कर देते हैं red अब जैसा ही create कीजिएगा तो यह जो आपको black color का welcome to take ravish संकर दिख रहा था आपको black color का नजर आएगा देखिए इसका color change हो गया अब यह क्या है इसके एक अब यहाँ पर चाहते हैं एक और देने के लिए property दूसरा property हम देना चाहते हैं text align center text align center करेंगे तो देखिए यह क्या हो जाएगा alignment इसका center हो जाएगा अब जितना चाहें इसके अंदर दे सकते हैं तो यह क्या हो गया इसको कहते हैं inline CSS, मतलब इसके अंदर यह जो है, एक ही है तीक है, इसके अंदर एक ही है, इसका यूज जो कर रहे हैं, यह एक inline CSS है, ठीक है, आप चाहते हैं आप P के अंदर भी लिखने, तो P के अंदर भी style sheet देना चाहते हैं, तो हम color प्रपठीक लगा रहे हैं, तो इसका हम text मान लेते हैं, कि इसका blue दे देते हैं, तो इसका जो text है, blue हो जाएगा, देखिए, color इसका blue हो जाएगा, यदि आप इसके अंदर background लगाना चाहते हैं, तो background भी लगा सकते हैं, जैसे यहाँ पर लिखते हैं, इसका background color, background color, black देना चाहते हैं, तो black दे सकते हैं, तो आप यहाँ से इसका सब कुछ change कर सकते हैं, देखिए, इसका background color इसका change हो गया, तो आप इसके अंदर inline CSS का यूज़ आप कर सकते हैं, आप inline CSS का यूज़ कैसे कीजेगा, जिस property मतलब जिस element पर आपको लगाना है CSS, उसी element पर जाईए, उसके अंदर style attribute का यूज़ कीजिए, और उसके बाद CSS का जितना property लगाना चाहते हैं, जिस टैप का आपको designing करना है, आप वहाँ पर कर सकते हैं, तो चलिए आपको ये वीडियो कैसा लगा, comment box में बताईए, यदि आपको ये वीडियो अच्छा लगा, तो like कीजिए, share कीजिए, यदि अभी तक आप चैनल को subscribe नहीं की हैं, तो चैनल को subscribe कीजिए, तो मिलते हैं एक्स वीडियो में, तब तक के लिए, जैहें